Dear student, we have to discuss the implication of early understanding of inequality, science and technology for the development of sustainable society. हम एक स्टडी की बात कर रहे हैं और वो स्टडी जो कि 136 बच्चों पर की गई अमेरिका के अंदर, जिनकी एज थ्री टू फाइव इयर्स थी। पहले मैंने आपको स्टडी की वजह बताई, वजह बताने के बाद आपको प्रोसेस बताया। अब थोड़ा सा हम स्टडी के बारे में मज़ीद डिटेल में बात करेंगे कि उस स्टडी में क्या किया गया था। बुनियादी तौर पर उस स्टडी के अंदर सिक्स पॉजिटिव और सिक्स नेगेटिव चीज़ें रखी गई थी और उसके बारे में बच्चों से वो जो फोटोग्राफ दिए गए थे, चार फोटोग्राफ किए थे गए थे, उनमें उनसे छः पॉजिटिव चीज़ें पूछी गई, छः नेगेटिव चीज़ें पूछी गई। उन बच्चों का जो ओपिनियन था उसको राइट डाउन किया गया और उस ओपिनियन की बेस पर रिजल्ट बनाए गए। जो यहाँ पर स्केल यूज़ किया गया वो multiple response racial attitude M R A के नाम से जो है वो इंस्ट्रूमेंट था जो बनाया गया। क्योंकि लाजमी बात है कि ये स्टडी तीन से पाँच साल के बच्चों पर थी और वहाँ पर बच्चे जो है वो लिख नहीं सकते, अभी उनकी राइटिंग इतनी नहीं होती, तो उसके लिए जो प्रोसेस इस्तेमाल किया गया वो किया गया कि उनका इंटरव्यू कंडक्ट किया गया और जो इंटरव्यूअर था उसने एक फ्रेंडली इन्वायरमेंट पहले डेवलप किया। पहले उनके दरमियान एक रेपो डेवलप की बच्चों के दरमियान, फिर उसने एक फ्रेंडली इन्वायरमेंट डेवलप किया। इन्वायरमेंट डेवलप करने के बाद एज ए फ्रेंड उनसे उन बारह सवालों के बारे में पूछा गया, यानी छः सवाल जो थे वो पॉजिटिव थे, छः सवाल नेगेटिव थे। अभी हम क्योंकि स्केल की बात नहीं कर रहे और स्केल के ऊपर हम डिस्कशन नहीं कर रहे, ओवरऑल आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बुनियादी तौर पर ये एक पायलट टेस्टिंग की गई और जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को सामने रखकर हम सस्टेनेबल सोसाइटी का तसव्वुर लेकर चल रहे हैं, हमने ये देखने की कोशिश की गई इस स्टडी के ज़रिए कि क्या वो हमारे फ्यूचर के अंदर अचीव होने के चांसेस कितने ज़्यादा हैं।
उसके अंदर बच्चों का रिस्पांस आया, उस रिस्पांस को कैलकुलेट किया और कैलकुलेट करने के बाद इवेलुएट किया गया कि आज हम जो सस्टेनेबल गोल्स के बारे में काम कर रहे हैं और ECE से जो वर्क शुरू किया गया है और हम ये समझते हैं कि ये वो तीन से पाँच साल की उम्र है जहाँ पे आपके बिहेवियर्स डेवलप होना शुरू होते हैं, यहाँ पे बिहेवियरल डेवलपमेंट प्रोसेस है। इस डेवलपमेंट प्रोसेस के अंदर जो हमारे पास 17 गोल्स हैं उनको, उनकी अवेयरनेस जब यहाँ से शुरू की जाएगी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, तो स्लोली एंड स्टेडिली वो एक ऐसी मंजिल पर जाएगा जो सस्टेनेबल सोसाइटी का मेंबर बनेगा। जिस वक्त वो सस्टेनेबल सोसाइटी का मेंबर बन जाएगा तो उसके अंदर जो हमारे टारगेट्स हैं, वो जो हमने 17 टारगेट्स रखे हुए हैं, जिसके अंदर हमने ये भी बात की हुई है कि हमने पोल्यूशन को भी ख़त्म करना है, हमने जो वाटर से रिलेटेड आलूदगी है उसको ख़त्म करना है, पानी को सेव करना है, 17 जिनके ऊपर हम बहुत दफ़ा बात कर चुके हुए हैं। इन तमाम के ऊपर जो है हम जो टारगेट लेके चल रहे हैं, क्या हमारे टारगेट अचीव हुए हैं या नहीं हुए? इस स्टडी से ये साबित होता है, जब ये स्टडी की गई और इसको रेप्लिकेट भी किया गया यूके के अंदर और फिर इनके रिजल्ट्स को कंपेयर भी किया गया, तो इन स्टडीज़ से हमें इस बात का अंदाज़ा होता है कि हम जिन टारगेट्स को लेके चल रहे हैं, हमारे वो टारगेट्स किसी हद तक अचीवेबल हैं। देखिए, अगर हम बात करते हैं हंड्रेड परसेंट तो हंड्रेड परसेंट तो पॉसिबिलिटी नहीं होती। अगर हम ये सोचें कि जो रिज़ल्ट हमारे अमेरिका में और बरतानिया में आए हैं, क्योंकि ये डेवलप कंट्रीज़ हैं, यही रिज़ल्ट हमारे डेवलपिंग कंट्री में भी आएंगे, तो शायद इतनी ज़्यादा पॉसिबिलिटी उसकी नज़र ना आए। लेकिन अगर हमें ये पता चल जाए कि ये अचीवेबल है, नंबर एक, नंबर दो, इसके प्रोसेस को अगर मॉनिटर किया जाए तो हम जो सस्टेनेबल सोसाइटी का ख्वाब लेके चल रहे हैं, हम वो ख्वाब अपना पूरा कर सकते हैं। और वो जो सस्टेनेबल सोसाइटी, यानी जैसे हम पहले भी बात कर चुके हैं, हमारा आज का बच्चा आज से 10, 15, 20 साल बाद वो जिस सोसाइटी का मेंबर होगा, वो सोसाइटी जो है that will be called the sustainable society. उस सोसाइटी के अंदर एक आस्पेक्ट जो लिया गया वो डिस्क्रिमिनेशन का लिया गया। यहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट किया गया वो रेसल के ऊपर किया गया, रेस के ऊपर फोकस किया गया और ये जानने की कोशिश की गई कि अगर हम इन तमाम 17 गोल में से एक गोल जो कि डिस्क्रिमिनेशन का है, और हम ये समझते हैं कि हमारी सस्टेनेबल सोसाइटी के अंदर डिस्क्रिमिनेशन मिनिमम हो जाएगी, अगर वो हम यहाँ पे अचीव करने में कामयाब हो जाते हैं, अगर ये हमारी स्टडी हमें ये बताती है कि हमारे रिजल्ट्स जो हैं वो होपलेस नहीं है बल्कि होपफुल रिजल्ट हैं, तो इसका मतलब है कि हम उसको बेहतर कर सकते हैं। तो हम वही स्टडी डेवलपिंग कंट्री में भी कर सकते हैं, फिर डेवलपिंग कंट्री के रिजल्ट्स को भी कंपेयर कर सकते हैं और उनके प्रोसेस में जो फ्लॉज आ रहे हैं उनको भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो बुनियादी तौर पे ये जो स्केल बनाया गया, स्केल बनाने के बाद ये जो बच्चों से रिजल्ट्स लिए गए और उनके जो सिक्स जो है हमारे पास पॉजिटिव सवाल की पूछे गए, सिक्स नेगेटिव सवाल पूछे गए और उनके रिजल्ट को जब कैलकुलेट किया गया तो कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास एक गाइडलाइन आ गई।